नमस्कार मैं हूरीश शावला और आप देख रहे हैं समाचार एक्सप्रेक्स उत्तर प्रदेश के हाथ रस में समुएक दुशकरम पिर्टा को इनसाफ दिलाने के लिए देश भर में गुसा है जगजाईर है कि देश के लोगों में गुसा होना भी जही आकिर एक बेटी की असमत चली गी और फिर उसकी दर्दनाक मौत हो गई पिर्टा की मौत के बाद अब उसका जबरन अंतिम सिसकार भी कर दिया गया इसे लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं लेकिन इस मामले पर सूबे की योगी अधित्यनाद की सरकार अब विपक्ष के निशाने पर है इस बीच कांग्रेस मासाची प्रिंका गांधी वाडरा और पालिटी के पूर अधिक्ष रहूल गांधी पिर्टा के प्रिवार से मुलाकात करने के लिए आज दिल्ली से रवाना हो गई उन्हें यमना एक्सप्रक्स वे पर रोक दिया गया प्रशासर ने उन्हें आगे जाने की नुमती नहीं दी राहूल इस दुरान सडक पर गिर पड़े उनके सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें उठाया बाद में उन्होंने मीडिया से कहा कि आस्तिती यह हो गई है कि देश में आम आदमी को पैदल चलने का अधिकार नहीं रहा जिस पीड़ता से गैंग रिप किया गया उसके शव को आदी रात को जला दिया गया जबकि उनके परिजन रोते रहे हम पीड़ता के परिजनों को सान्फना देने के लिए जा रहे थे लेकिन सरकार ने हत कंड़े अबना कर आमे रोक दिया राहूल ने का इस से सरकार की मंचा साफ नदर आ रही है कि विपक्ष की हवाज को पूरी तरह से दबा दिया जाए प्रिंका के OSD ने कहा कि प्रिंका और राहूल को यूपी पुलिशी ने रोक लिया है दोनों हात्रस के लिए पैदल मार्च कर रहे थे एकस्पेक्ट वे से हात्रस की दूरी क्रीब 142 किलोमेटर है गुरुआर की सुबह खबर आई कि राहूल प्रिंका पिडित प्रिवार से मिलने जाने वाले है हाला कि इसके बाद प्रशाशन की और से तुरंट कहा गया की हात्रस में एक सितंबर से 31 अक्तूबर तक के लिए करोना वारिस को देखते हैं धार 144 लागू की गई है उनकी आने से पहले यूपी प्रशाशन ने बड़ी सिंक्या में एकटा होने पर रुक लगा दी गई और कई जगे पर नाके बंदी भी कर दी गी राहूल प्रिंका के काफिले के साथ कांगस के कारे करता भी थे जिनोंने रोड ब्लॉक किया था और नारे लगा रहे थे उन्होंने दिल्ली से यूपी का बाॉडर भी क्रोस कर लिया था लेकिन उनके काफिले को ग्रेटर नोडा के परी चौंक पर रोक लिया गया लेकिन राउल गांदी और प्रिंका गांदी वाड़ा ने गाड़ी से उतर कर पैदल चलना शुरू कर दिया इसके बाद उन्हें हिरासत में लिया गया आपको बता दूँ कि सुबह से ही पीड़ता के गांद में मीडिया के जैने पर भी रोक लगा दी गई थी यूपी के अधिकारियों का दावा है कि यहाँ पर एक स्थम्बर से ही प्रतिबंद लगाए गए थे जिसे बढ़ा कर 31 सक्तूबर कर दिया गया एक वरिष्ट अधिकारियों ने दावा किया कि कई पुलिस कर्मियों में कोबिड के लक्षन नजर आये थे हातरस के डियम पीके लक्षकार ने बताया कि जिले में सी आर पिसी की धार 144 के तहत निशेद दाग्या लागू कर दी गई है जो 31 सक्तूबर तक प्रभावी रहेगी इसके लावा जिले की सभी सी माई सील कर दी गई है उन्होंने सभी से जिले में शान्ती वस्ता बनाय रखने की बात भी कई इदर बिग बॉस के एक्स कंटेस्टर तैसीन पुनेवाला ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दैर किये बता दे कि 14 स्थंबर कोहातरस के गाह में गैंग रेप की शिकार हुई पीरता की मंगलवार को दिल्ली के एक हस्पिताल में मोत हो गई थी उसके श्रीर में कई फैक्चर आ गए थे इतनी घंबीर चोटे लगी थी कि वो पैरलाइज हो गई उसके गले में भी कैसी चोट आई कि उसे सास लेने में तकलीफ हो रही थी हाला कि पुलिस बता रही है कि उसकी जीब में गहरा कट था जो गला दबाने की वज़े से जीब बाहर आने के चलते बना होगा पिर्टा की मोत के बाद और यूपी पुलिस पर डिलाई करने के प्रिवार के अरोप के बाद मामले में अक्रोश फैल गया लेकिर असली बाद तब शुरुआ जब यूपी पुलिस पिर्टा का शव लेकर उसके गाम पहुँची और जबरज़ती प्रिवार को दर किनार कर उसका अंतिम संसकार कर दिया गया इस घटना को लेकर राज्य की योगी सरकार चारों और से निशाने पर आगी है आज बसपा की परमुक माया वती ने भी योगी सरकार पर निशाना साथ था कई विपक्षी पाल्टियां साइद बीजेपी किसे होगी पाल्टियों और पाल्टि के नताओं ने पुलिस पर कारवाई की मांग करती है देखिए इस मामले में समाचार एक्सप्रेक्स की या विशेश रिपोर्ट मैं अकेला जाना चाहता हूँ मैं अकेला पैदल यहां से हातरज जाना चाहता हूँ किस बेसिस पे आप मुझे गिरिफ्तार कर रहें यह मुझे बता दीजिए किस दारह में आप मुझे एरेस्ट कर दें मैं अकेला जाना चाहता हूँ सब्सक्राइब कर दें में आपको अभी करता है यह मुझे मुझे बता रहा हूँ बाइब आप मुझे बताईए खिस दारह पर आप मुझे आरेस्ट कर रहे हैं और वो धारा जो है वह आप प्रेस्वालों को समझाइए क्या है एक्जैक्टि कुंसा ओडर मैंने वाइलेश किया सर्वान फोर्टीफोर में रोओं है यह आपने किया है यह आपने क्रियेट किया अप लोग यह आपके लोग है सब्सक्राइब आपने ने जोना मैं तो इस पूर ने मैं पूछ ना यह बता यह आपने किसके आदेश पर लाटी चार आपको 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 किसका हिसार पर लाटी चार्ज किया है ऐसे ही लेटेश पर पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाल कि और सक्सिंग हमारी चैनल को खुप अपय करें हमारी चैनल को लाटी चैनल